Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा Agaricus muscarius के बारे में। जो Agaricus muscarius है, इसका कॉमन नेम होता है टोडस्टूल, जो कि फंगाई फैमिली से आती है। जैसे प्लांट किंगडम होता है, वैसे फंगस से भी होम्योपैथिक दवाइयाँ बनाई जाती हैं। उसमें से जो अगेरिकस होती है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक दवा होती है। इसका अगर हम बात करें स्फीयर ऑफ एक्शन की कि कौन-कौन से शरीर के पार्ट में ये काम करती है, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है आपके नर्वस सिस्टम, आपके ब्रेन के ऊपर। ये दवा ऐसे लोगों को बहुत अच्छा सूट करती है जो लोग क्रॉनिक अल्कोहलिक्स रहे हैं या जो लोगों ने ज़िंदगी भर बहुत ज़्यादा अल्कोहल का कंजम्पशन किया है, अब उसको छोड़ दिया है, उसके कारण उनको बहुत ज़्यादा दिमागी संबंधी परेशानियां आ रही हैं। तो डिलीरियम ट्रेमेंस या अल्कोहल लेने के बाद उनको बहुत तरह से दिमागी संबंधी परेशानियां आ रही हैं, या अल्कोहल छोड़ने के बाद विड्रॉल सिम्टम्स के फॉर्म में उनको बहुत सारे सिम्टम्स आ रहे हैं, उन दोनों कंडीशंस में ये दवा काम आती है। इसीलिए इसको हम बोलते हैं कि बैड इफेक्ट्स ऑफ अल्कोहलिज्म में ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा जो अगेरिकस दवा होती है और भी बहुत सारे न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स में काम आती है, जैसे कि पैरालिसिस में। अब ये जो पैरालिसिस होता है, इसमें जो आपका लेफ्ट साइड होता है, लेफ्ट आपका हैंड जो होता है और जो आपका राइट लेग होता है, उस पर काम करती है ये दवा। बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो राइट लेग, राइट हैंड और लेफ्ट लेग पे काम करती है, जैसे लाइकोपोडियम होती है, लेकिन ये दवा अपोजिट होती है। अगर लेफ्ट साइड का पैरालिसिस होता है, यानी अपर बॉडी में लेफ्ट साइड और लोअर बॉडी में राइट साइड का पैरालिसिस होता है, तो अगेरिकस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है। जो अगेरिकस दवा होती है, इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम देखा जाता है कि कोरिया लाइक सिम्टम्स होते हैं, आपको ट्विचिंग्स होते हैं शरीर में, इनवॉलेंट्री मूवमेंट्स होते हैं, ना चाहते हुए भी आपके बॉडी का कोई पार्ट है जिसमें फड़कन सी महसूस महसूस होती है आपको, चाहे वो शोल्डर हो सकता है, मसल्स में, फेस की मसल्स में कहीं ट्विचिंग महसूस हो सकती है, तो जिसको हम कोरिया बोलते हैं, यानी ना चाहते हुए भी आपकी मसल्स में मूवमेंट होता है, उसके लिए अगेरिकस नंबर एक दवा है। तो पैरालिसिस के लिए और ये ट्विचिंग लाइक सिम्टम्स के लिए भी अगेरिकस एक बहुत अच्छी दवा है। ये दवा वहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है जहाँ पर जो सिम्टम्स आ रहे हैं बैड इफेक्ट्स ऑफ अल्कोहल के कारण आ रहे हैं या bad effect of sexual excesses के कारण आ रहे हैं। इसके अलावा जो ये दवा होती है स्किन के बहुत सारे कंप्लेंट्स में काम आती है। तो स्किन में चिल ब्लेंस के केस में, यानी बहुत ज़्यादा अगर सर्दी लगने के बाद या सर्दी के मौसम में आपकी उंगलियों का सूज जाना, उसमें रेडनेस आना, उसमें बहुत ज़्यादा खारिश होना, इचिंग बहुत ज़्यादा होना या फ्रॉस्ट बाइट के केस में भी ये दवा काम आती है।
तो सर्दी के कारण अगर आपके शरीर में ये सारी तकलीफ़ें हो गई हैं और आपको जो दर्द होता है वो जैसे लगता है कि सुइयां से चुभ रही हैं। अब ये जो सुइयां होती हैं ये नीडल होती है लेकिन बर्फ़ की बनी हुई होती है। तो अगर पेशेंट खुद ही बताता है कि ऐसा लगता है कि जो बर्फ़ की बनी हुई सुइयों से मुझे यहाँ पे प्रिकिंग से सेंसेशन उसको हो रही है, तो ये अगर सिम्टम मिलता है तो सिर्फ एक दवा आपको सोचना है, वो है एगेरिकस मस्केरियस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही पिक्यूलर सिम्टम होता है एगेरिकस का। और इसके अलावा इसमें बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम देखा जाता है डिलीरियम का। डिलीरियम में पेशेंट को जो जो फैक्ट होता है उसकी जानकारी नहीं होती है, वो रहते हुए भी उसको हमेशा बड़बड़ाने की आदत होती रहती है, वो गुस्से में रहता है हमेशा, कांस्टेंट रेविंग रहती है। तो डिलीरियम के केस में भी ये दवा काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर अल्कोहल लेने के बाद, यानी कि अगर आपने विड्रॉल कर लिया है, आपने बिल्कुल ख़त्म कर दिया अल्कोहल, आप नहीं लेते हैं, लेकिन अब आपको बिना अल्कोहल के शरीर में बहुत सारी उलझन होती है, तरह तरह के आपके मूवमेंट्स होते हैं, आपका मूड अच्छा नहीं रहता, आपको गुस्सा आता है, आप चिड़चिड़े रहते हैं, या बुज़ुर्गों के केस में ये बहुत इंपॉर्टेंट दवा होती है जब वो रास्ते में आने जाने वाली चीज़ों को समझ नहीं पाते, उनसे लड़खड़ा करके गिर जाते हैं, या अपनी बॉडी का बैलेंस नहीं बनता है। तो ये जो एगेरिकस दवा होती है आपके ब्रेन पर काम करती है और आपकी बॉडी को बैलेंस देने का काम करती है। तो चाहे तो आपको जो बैलेंस है आपका ओल्ड एज के कारण बिगड़ रहा हो, या बहुत ज़्यादा पुरानी कोई हिस्ट्री रही है आपको दिमागी संबंधी परेशानी की, उसके कारण आपका बैलेंस बिगड़ रहा हो, या आपने क्रॉनिक अल्कोहलिज्म आपको रहा है, आपने क्रॉनिक बहुत समय तक, लंबे समय तक आपने अल्कोहल का कंजम्पशन किया है, उसके बाद आपको ये सिम्टम्स आ सकते हैं। इसके अलावा ये जो अगेरिकस दवा होती है फीमेल्स के केस में दी जाती है, जहाँ पर बर्निंग जो सेंसेशन होती है वो रहती है, स्पेशली क्लाइमेट्रिक एज में, यानी मीनोपॉजल फीमेल्स जो होती हैं, जो रजोनिवृत्ति के पास होती हैं, उनको अगर बहुत ज़्यादा खारिश की समस्या हो रही होती है, वजाइनल ड्राइनेस होती है, या उनको हमेशा एक प्रोलैप्स जैसा महसूस होता है, नीचे को भार जैसा लगता है, वहाँ पर भी ये दवा दी जाती है। तो अगेरिकस की अगर हम फिंगर टिप्स से बात करें तो पैरालिसिस के केस में, डेलीरियम ट्रेमेंस के केस में बहुत ज़्यादा, और ट्विचेस के केस में, कोरिया के केस में ये दवा काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होती है। ये दवा का एक बहुत अच्छा प्रयोग होता है जहाँ पर आपका कॉकिक्स जो बोन होती है, जो आपकी रीढ़ की हड्डी जो खत्म होती है, वहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा वायलेंट इचिंग होती है। अब ये वायलेंट इचिंग इसलिए होगी क्योंकि आप वहाँ पर जब बैठते हैं तो प्रेशर वहीं पे आता है और खुजाते खुजाते ऐसा लगता है कि ब्लीडिंग सी हो जाएगी, तो उस जगह की, पर्टिकुलरली उस जगह की इचिंग के लिए भी अगेरिकस बहुत अच्छी दवा है। तो फ्रॉस्ट बाइट के लिए केस में तो है ही ये दवा, लेकिन अगर पर्टिकुलरली आपको कॉकिक्स बोन की इचिंग होती है वहाँ पर भी ये दवा उपयोगी होती है। इसके अलावा जो पेशेंट होता है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, single vertebra is sensitive to touch, मतलब बिल्कुल उसको लगता है कि कोई भी जो वर्टिब्राज हैं, जो स्पाइनल कॉर्ड की जो वर्टिब्राज हैं, उनको कोई भी टच नहीं करे, इतना ज़्यादा वो सेंसिटिव होता है। इस तरह के जो पेशेंट होते हैं बहुत ज़्यादा चिली होते हैं और उनको जितनी भी तकलीफ़ें होती हैं ये सर्दी से शुरू होती हैं। ठंड के मौसम को बर्दाश्त नहीं कर पाता, ऑलरेडी वो उसको ठंड लग रही होती है और ठंड से ही सारी परेशानियां उसकी बढ़ती है, चाहे फ्रॉस्ट बाइट हो, चाहे चिलब्लेन्स हो, चाहे स्किन में खारिश की समस्या हो, ये सारी चीज़ें उसको सर्दी के मौसम में ज़्यादा परेशान करती हैं।
ये सारे सिम्टम्स हैं और ये जो कारण है, अल्कोहल का कारण हो गया या ओल्ड एज का कारण हो गया या जो न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट्स होते हैं उनके कारण भी ये अगर सिम्टम्स आ रहे हैं तभी भी एगेरिकस दिया जाता है। तो एगेरिकस का नंबर एक प्रयोग आता है पैरालिसिस के केस में। अगर कोई भी पेशेंट पैरालिसिस का आता है या पार्किंसंस के केस में इसका बहुत अच्छा प्रयोग रहता है। पार्किंसंस के केस में जब पूरी बॉडी का जो बैलेंस होता है वो बिगड़ रहा होता है, इवन हाथ में कोई ग्लास पकड़ो या चम्मच पकड़ के खाना खाने के समय हाथ अगर मूव कर रहे होते हैं, शेक कर रहे होते हैं, उस समय भी ये दवा दिया जाता है। तो पार्किंसंस के केस में अगर आपका बॉडी का बैलेंस नहीं बन रहा है, आप अपना मूवमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं, आपको जो चलने में जो कदम है आपके छोटे हो जा रहे हैं, या आपको रास्ते में कोई चीज़ अगर अड़चन पड़ती है तो आप उसको क्रॉस करके आगे नहीं निकल पाते हैं या आप गिर जाते हैं, तो उन सारे कंडीशंस में भी एगेरिकस दिया जाता है। तो एगेरिकस ओवरऑल आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छी दवा है, जहाँ पर आपका जो ब्रेन होता है उसमें जो फंक्शनिंग है, ब्रेन की जो फंक्शनिंग है उसमें कमी आती है और इसके जो सिम्टम्स होते हैं एग्रेवेट होते हैं अल्कोहल के बाद, सर्दी के मौसम के बाद और वॉकिंग से। ये पेशेंट को रेस्ट करके सारे सिम्टम्स में आराम मिलता है। तो ये जो दवा होती है, अगर हम इसकी पोटेंसी की बात करें तो ये दवा हर पोटेंसी में अवेलेबल है, छोटी से लेकर बड़ी पोटेंसीज में अवेलेबल है। अगर आपको इस दवा को लेना है तो आप सिम्टम्स को देखें, अगर आपके सिम्टम्स मैच होते हैं तो इस दवा को आप 200 पोटेंसी से स्टार्ट कर सकते हैं। 200 पोटेंसी की दो डोजेज आप रोज़ ले सकते हैं, चार चार बूंदें दिन में दो बार ले सकते हैं। पैरालिसिस के केस में या फ्रॉस्ट बाइट के केस में ये सारी दवाइयाँ, ये जो दवा है इनको इस डोजेज में आप ले सकते हैं। बुजुर्गों के केस में जिनकी कोई और दवाइयाँ चल रही हैं, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, वो भी इस दवाइयों को पूरी तरह से सेफली ले सकते हैं। तो ये जो डिस्क्रिप्शन था Agaricus muscarius homeopathic medicine के बारे में था। एक बहुत ही छोटी दवा है लेकिन बहुत ही पर्टिकुलर और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव ये दवा होती है। तो फ्रेंड्स, आई होप ये इन्फॉर्मेशन एगेरिकस मस्केरियस के बारे में आपको पसंद आई होगी। Wishing you very good health. Thanks for watching.